Hey what's up guys, welcome back to my channel. So guys, मेरे पास एक कमेंट आया था बहुत दिनों पहले, uh, वैसे कमेंट का बहुत uh, दिन हो गया है कमेंट का। तो uh, उसमें कमेंट आया था कि switch board जो है वो कैसे बनाते हैं। तो आप लोगों को पता ही होगा कि मेरा जो चैनल है वो इलेक्ट्रॉनिक्स बेसिस है, इलेक्ट्रिकल बेसिस तो नहीं है, पर फिर भी मैंने सोचा है कि चलो एक वीडियो बना दिया जाए कि एक switch board यानी कि एक इलेक्ट्रिकल बोर्ड कैसे बनाते हैं। तो उसी के बारे में आज का वीडियो है। तो आज मैं दिखाने वाला हूँ कि ये जो बोर्ड है, इसमें खैर ये तो चार्ज हो रहा है लाइट, इसे मैं साइड में रखता हूँ। ये जो बोर्ड है इसको कैसे बनाते हैं switch board, इस वाला switch board को मैं बना के दिखाऊंगा। इसमें दो स्विच है और दो फाइव पिन सॉकेट है, आप देख सकते हैं। तो इसी को मैं आज बना के दिखाऊंगा। और ये बहुत ही सिंपल है, क्योंकि वो मुझसे पूछ रहे थे तो मैंने सोचा कि चलो पहले सिंपल बोर्ड दिखा दिया जाए ताकि ज़्यादा हार्ड ना हो। और अगर आप चाहते हैं तो मैं एक और एक बोर्ड बना के दिखाऊंगा जिसमें फ्यूज़ होगा, इंडिकेटर होगा, साथ में प्लग भी होगा और स्विचेस भी होगा, और साथ में एक सीरीज़ लैम्प के लिए ऐसे एक होल्डर भी मैं बना दूंगा इस बोर्ड में। जैसे कि आप देख पा रहे हैं एक होल्डर है सीरीज़ लैम्प के लिए, वैसा भी एक होल्डर भी बना दूंगा। तो चलिए आइए देखते हैं इस बोर्ड को बनाने का मेकिंग। तो देखिए फ्रेंड्स, बोर्ड हमेशा बनाने के लिए एक बॉक्स चाहिए होगा बोर्ड का। आप जितना बड़ा बोर्ड आपको चाहिए होगा, मतलब कि जितना स्विच या फिर जितना सॉकेट्स आपको चाहिए होगा, उस हिसाब से आपको बोर्ड खरीद के लेके आना है। तो मेरे पास जो पार्ट्स है ये थोड़ा सा पुराना है क्योंकि घर पे भरा हुआ था, आप देख सकते हैं। तो इसी से मैं काम चलाने वाला हूँ, वैसे कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो आपको क्या करना है, एक बोर्ड लाना है। तो मैं यहाँ पे बोर्ड जो बनाने वाला हूँ उसमें दो स्विच और दो सॉकेट लगा के मैं समझाने वाला हूँ। तो चाहिए मुझे एक बोर्ड और साथ में जो जो चीज़ें आप उसमें यूज़ करना चाहते हैं वही चीज़ें आपको चाहिए होगा। दो बोर्ड और दो दो स्विच और दो सॉकेट्स और साथ में कुछ स्क्रू, ये सब बोर्ड बोर्ड के साथ ही आता है। तो ये सब मुझे चाहिए होगा। और चाहिए होगा कुछ वायर्स। तो मैं पहले बोर्ड को ऐसे खोलना पड़ता है, उसके बाद जो स्क्रू है हर एक सॉकेट और स्विच के साथ इस स्क्रू को, मतलब कि जो नट बोल्ट है, इस नट बोल्ट को खोलना पड़ता है। पहले खोल के ऐसे साइड में रखना पड़ता है। और फिर देखिए फ्रेंड्स, ये अगर खो जाए आपके पास तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, क्योंकि अगर आपके पास एक्स्ट्रा नट बोल्ट नहीं है इतना पतला सा, तो आपका दिक्कत हो सकता है। तो इसको संभाल के रखें आप। और जो सॉकेट्स है उसे ऐसे बिठाना है, ऐसे बिठाना है और फिर नट बोल्ट को कस देना है ऐसे, फिर ऐसे कस देना है। स्क्रू ड्राइवर लेना है और इसको अच्छे से कसना है। ये देखिए ये कस गया है, अभी इसकी बारी है। आपको जहाँ सॉकेट लगाना है वहाँ पे सॉकेट, जहाँ पे स्विच लगाना है वहाँ पे स्विच, स्विच का भी सेम सिस्टम है। ये नट बोल्ट आप देख रहे, देख पा रहे होंगे, इसको खोल के फिर यहाँ पे लगाना पड़ता है। तो बस यही काम रहता है इसके ऊपर लगाने का। बाकी मैं दिखाता हूँ। और बहुत सारे मॉड्यूलर जो बोर्ड्स होते हैं उसमें तो नट बोल्ट का सिस्टम आजकल रहता नहीं है, उसमें जस्ट प्रेस करके अंदर लगाना पड़ता है। और देखिए फ्रेंड्स, ये सॉकेट तो आप लगा देंगे वैसे भी, यहाँ पे नाम लिखा रहता है, ठीक से पढ़ेंगे तो सीधा लगा देंगे। और ये फाइव पिन देख के भी समझ में आता है, ऊपर वाला अर्थिंग होता है, राइट वाला फेस होता है और लेफ्ट वाला न्यूट्रल होता है, वो तो पता होता है। ये अर्थिंग देख के ही सबको पता चल जाता है। पर जो स्विच है बहुत लोग इसको मिस्टेक से उल्टा लगा देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आप उल्टा बिल्कुल भी मत लगाइए। पहले तो ये नाम यहाँ पे हर एक ब्रांडिंग किया रहता है हर एक स्विच में, इसी को ध्यान में देख के लगाना पड़ता है। और दूसरी बात ये है कि यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, बहुत सारे ये सब हर एक स्विच में नहीं रहता है, बट कुछ कुछ स्विच में यहाँ पे वन लिखा रहता है और इसको ध्यान रखना है, वन मतलब ऑन। तो ऑन जब होता है तो स्विच हमेशा नीचे की तरफ ऑन होता है, तो स्विच को हमेशा सीधा रखना ज़रूरी है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये लग चुका है पूरा, ये देखिए पीछे की तरफ। और अभी मैं समझाता हूँ कि यहाँ पे कनेक्शन क्या करना है। तो मेरा तो ये एक्सटेंशन बोर्ड होगा, तो मैं इसमें अर्थिंग नहीं देने वाला हूँ, बस न्यूट्रल और फेस दोनों ही वायर देने वाला हूँ, क्योंकि इसमें मैं कुछ भी अर्थिंग वाला चीज़ को कुछ भी नहीं चलाने वाला हूँ। तो इसमें मेरा सिर्फ फेस और न्यूट्रल जाएगा। तो फेस जो वायर जाएगा वो बेसिकली रेड कलर का वायर जोड़ना पड़ता है, पर मैं ब्लैक कलर का ही जोड़ूंगा, क्योंकि जो पेयर वायर है वो मेरे पास ब्लैक ही है, अभी रेड वायर मेरे पास नहीं है। तो मेरे पास फ़िलहाल यही ब्लैक वाला वायर है। तो आपको अभी बहुत लोगों का क्वेश्चन रहता है कि मैं जो वायर ले रहा हूँ उसका थिकनेस कितना रखूँ, यानी कि कितना स्क्वायर एम का गेज रखूँ, कितना स्क्वायर एम का वायर रखूँ। तो फ्रेंड्स, आपको जितना हेवी लोड चलाना है उसके हिसाब से आप वायर रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही होल करके रखा था, ड्रिल करके रखा था, तो यहाँ से मैं वायर को अंदर डालना पड़ गया, तो मैंने डाल दिया। और तो देखिए फ्रेंड्स, जो फेज़ वायर है वो जाएगा सीधा मेरे स्विच के ऊपर वाला जो टर्मिनल है उसमें, या फिर आप नीचे भी दे सकते हैं। और उसी से होके अगर मैं नीचे वाला टर्मिनल में इनपुट डालूँ, यानी कि जो वायर है इसमें फेज़ का वायर अगर नीचे वाले में डालूँ, तो ऊपर वाला जो टर्मिनल होगा उसके साथ एक वायर जुड़ के मेरा जो फेस है, यानी कि फेस का टर्मिनल ये वाला होता है फेस का टर्मिनल, अगर सीधा करें तो राइट वाला यहाँ पे होता है फेस। देख आप लोगों ने देखा होगा जो इलेक्ट्रिशियन हमारे घर पे आते हैं वो टेस्टर से जब चेक करते हैं तो इसी वाले टर्मिनल पे वो टेस्टर डालते हैं और फिर टेस्टर में लाइट जलता है। तो ये है फेस और ये है न्यूट्रल, इस साइड में है न्यूट्रल और यहाँ पे अर्थिंग। अगर आप पीछे मोड़ेंगे तो यहाँ पे भी देखिए फ्रेंड्स लिखा हुआ है एन मतलब कि न्यूट्रल, एल मतलब लाइफ, लाइफ यानी कि फेस होता है, फेस को ही लाइफ बोलते हैं। और फिर यहाँ पे अर्थिंग का एक सिंबल दिया हुआ रहता है, ये देखिए फ्रेंड्स, ये अर्थिंग का सिंबल है।
यहाँ पे भी है, दोनों में ही है। तो लगभग हर एक प्लग में रहता है। तो इसको कनेक्शन करने के लिए मुझे अभी चाहिए होगा फ़िलहाल थोड़ा सा वायर का टुकड़ा। तो मैं यूज़ करने वाला हूँ वायर का कुछ टुकड़ा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मुझे जो फेज़ है वहाँ पे ये वायर जोड़ना है। वायर आपको ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है, वरना मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। छोटा वायर ही ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो लाइव है यानी कि जो फेज़ है वहाँ पे मैंने एक छोटा सा वायर का टुकड़ा डाल दिया और ये जाएगा सीधा। अगर आप नीचे वाला टर्मिनल में डालना चाहते हो तो नीचे वाले टर्मिनल में डाल सकते हैं, या फिर आप ऊपर वाले में डालना चाहते हैं तो ऊपर वाले में भी आप डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ऊपर वाला टर्मिनल में ही मैं डालने वाला हूँ, ये देखिए। और इसको अच्छे से कस देना है ताकि बाद में कोई भी लूज़ कनेक्शन ना हो, तो इसीलिए टाइट कर देना है। अगर लूज़ कनेक्शन रहता है तो अंदर जब आप लोड देते हैं तो यहाँ पे स्पार्किंग होना होने का खतरा रहता है, तो आपका जो बिजली है वो लॉस ज़्यादा होगा उसका, और अप्लायंसेस भी ख़राब हो सकता है। तो इस बात का ध्यान आपको रखना है। यहाँ पे भी मैं जो लाइव है यानी कि जो फेज़ है उसको उसके साथ इस वाले स्विच का जो टर्मिनल है यहाँ पे मैं वायर से कनेक्ट कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे भी मेरा कनेक्शन हो गया है इस टर्मिनल से, ये जो फेज़ का टर्मिनल है इसके साथ मैंने एक वायर लगा दिया है। और एक थोड़ा सा वायर, लंबा वायर लेना है जिसको आपको न्यूट्रल से न्यूट्रल तक यहाँ तक लाना पड़ेगा। तो मैं एक थोड़ा सा इससे थोड़ा सा लंबा वायर यूज़ करता हूँ, उसको इस टर्मिनल से लेके यहाँ पे मैंने लगा दिया और ये वाला जो टर्मिनल है यहाँ तक मुझे लाना पड़ेगा। तो इतना वायर ठीक ही है, थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, मैं मैनेज कर लूँगा। पर आप अगर मैनेज ना कर पाए तो आपको इसे भी छोटा वायर आपको लेना है और बस इस टर्मिनल पे मुझे डाल देना है। और सबसे बड़ी बात, जब आप टर्मिनल में डाल रहे हैं तो इसका स्क्रू जो है वो हर एक का स्क्रू बहुत ही टाइट रहना चाहिए, वरना लूज़ कनेक्शन तो हो सकता है। साथ में अगर ये खुल के बाहर आ जाए तो शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है और आपका पूरा घर का लाइन जल सकता है। तो ऐसी गलती आप ना करें, ये वायर ऐसे ही जाएगा। और क्योंकि मैं इसमें ज़्यादा लोड नहीं डालने वाला हूँ तो वायर थोड़ा सा पतला है तो कोई बात नहीं। इसमें बस मेरा जो गुड नाइट रहता है यानी कि मॉस्किटो किलर मशीन रहता है वो जलेगा और साथ में फ़ोन चार्ज होगा। और ऐसे ही अगर छोटा मोटा को, कोई काम रहे तो इससे हो जाएगा, इसीलिए मैं इसको बना रहा हूँ। और अभी मैं इस वायर को और थोड़ा सा छिला है और थोड़ा सा छिलना पड़ेगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे वायर ज़्यादा भी नहीं छीलना है। अगर आप ज़्यादा छील देंगे तो हो सकता है कि ये थोड़ा सा ज़्यादा बाहर निकला रहे और दोनों टर्मिनल में शॉर्ट हो सकता है। स्विच के केस में ऐसा होना कॉमन है। तो देखिए इन या दोनों पे जाएगा फेस, तो एक छोटा सा वायर का टुकड़ा लेना है और दोनों को एक साथ, दोनों टर्मिनल को एक साथ कनेक्ट कर देना है मुझे। तो यहाँ पे मैं ये वाला वायर भी यूज़ कर सकता हूँ, जी आई वायर है, या फिर आप कॉपर का वायर भी यूज़ कर सकते हैं। कॉपर का वायर ही ज़्यादा अच्छा लगता है, बट मैं बाद में बदल दूंगा। अभी फ़िलहाल मैं एक जी आई वायर यूज़ करता हूँ। आप चाहे तो इंसुलेटेड वायर जो रहता है, ये वाला वायर, ये भी यूज़ कर सकते हैं, पर यहाँ पे क्योंकि डिस्टेंस ज़्यादा नहीं है तो इसी से मेरा काम चल जाएगा और दोनों पे ही फेस जाएगा, तो ज़्यादा कोई रिस्क का बात नहीं है। तो मैं यहाँ पे यही वायर से थोड़ा सा कनेक्शन कर देता हूँ, बाद में मैं कॉपर का वायर लगा दूंगा। यहाँ पे इतना ही वायर मुझे चाहिए होगा, बाकी जो एक्स्ट्रा वायर है उसको कट कर देना होगा। तो देखिए ये कट कर दिया मैंने, और इसमें से दोनों वायर मुझे चाहिए होगा। आ, मेरा यहाँ पे फेस और न्यूट्रल अगर उल्टा सीधा हो जाए तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि चार्ज और मॉस्किटो किलर मशीन यूज़ होने वाला है। अगर आपके केस में फेस और न्यूट्रल वैल्यू रखता है तो प्लीज़ आप मेज़र कर लीजिए और एक थ्री पिन प्लग यहाँ पे लगा लीजिए ताकि फेस और न्यूट्रल आपका सेम रहे, एक्सचेंज ना हो जाए। तो मेरे लिए इसका ज़्यादा वैल्यू नहीं है अभी फ़िलहाल, क्योंकि आपको पता ही होगा कि ज़्यादा बढ़िया लोड मैं डालने नहीं वाला हूँ, तो मैं ऐसे ही लगा देता हूँ। और अगर आपको फ्यूज़ लगाना है अगर बोर्ड में, तो आपको क्या करना पड़ेगा, सीधा यहाँ पे फेज़ नहीं डालना है। आपको क्या करना है, फ्यूज़ पे पहले एक टर्मिनल पे फेज़ डालना है और दूसरे फेज़ का इनपुट देना है, यानी कि ये वायर लगा देना है, फेज़ का वायर, ये वाला वायर। और दूसरे टर्मिनल जो निकलता है उस टर्मिनल से आपको एक वायर खींच के यहाँ पे लगाना है, जो कि जहाँ पे आप लोड डालने वाला हो, फेज़ डालने वाला हो, यानी कि स्विच में आपको फ्यूज़ से लेके फिर यहाँ पे डालना पड़ेगा। यानी कि एक टर्मिनल पे होगा फेज़ इनपुट और दूसरे टर्मिनल पे होगा फेज़ आउटपुट। अभी मेरे पास ये न्यूट्रल का वायर है, तो इसको मैं कहाँ पे लगाऊंगा, ये जो प्लग देख रहे हैं आप यहाँ पे जो एन लिखा हुआ है, यानी कि अगर उल्टा करो तो राइट साइड में यहाँ पे मुझे डालना है न्यूट्रल वाला वायर, तो मैं यहाँ पे भी लगा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने लगा दिया और लगा के फिर कस दिया है अच्छे से। अभी बस काम तो कंप्लीट हो चुका है। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे कि कैसे वायरिंग करना है। तो मैं अभी इस ढक्कन को, मतलब कि इस बोर्ड को पूरा बंद कर देता हूँ और फिर ये जो स्क्रू है, इन चारों स्क्रू को मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। तो देखिए बोर्ड बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है और टेस्टिंग तो मैंने आपको पहले से ही दिखा दिया था, तो अभी टेस्टिंग की कोई बात नहीं है, सेम बोर्ड ही है, आप देख सकते हैं ठीक से।
तो ऐसे ही आपको बोर्ड बनाना है। और अगर आप दुकान से जो एक्सटेंशन बोर्ड ख़रीद के लाते हैं उसमें तो एक आसानी रहता है कि वो घुमाया जा सकता है, फोल्डिंग किया जा सकता है और गोल वाला जो बोर्ड होता है। पर कंप्यूटर बोर्ड जो आप ख़रीद के लेके आते हैं वो बहुत ही सस्ता रहता है। और बाकी जितने भी एक्सटेंशन बोर्ड आप ख़रीद के लेके आते हैं बाज़ार से वो बहुत ही सस्ता क्वालिटी का होता है और उसका वायर जो है वो बहुत ही बेकार रहता है। बट आप अगर घर पे बनाना सीख गए ये एक्सटेंशन बोर्ड, ये तो मैंने सस्ते में बताया, बट आप अगर सीख गए तो अच्छा सा एक बोर्ड आप बना सकते हैं फ्यूज़ वगैरह सब कुछ लगा के। मैंने तो दो सॉकेट बताए, आप चाहे तो बहुत सारा सॉकेट बना लगा के एक बड़ा सा बोर्ड बना सकते हैं और उसी से अपना काम चला सकते हैं। मतलब काम चलाना नहीं, इसे काम दौड़ाना बोलते हैं। इसे आपका जितना हेवी आप बनाएंगे, मतलब कि वायर जितना हेवी डालेंगे उतना हेवी अप्लायंसेस आप चला पाएंगे। जो बोर्ड है वो बनाना सीखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये जो मैं मैंने बनाया है ये बोर्ड, ये मेरा ये काम नहीं है, मैं इलेक्ट्रॉनिक्स के काम करता हूँ, पर मेरा एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया था कि आप बोर्ड बना के दिखाइए, इसीलिए मैं बना रहा हूँ। वैसे कमेंट तो बहुत पुराना हो चुका है, मतलब कि बहुत दिनों पहले आया था, बट अभी मैं बना रहा हूँ। पर कोई बात नहीं, आप घर पे ये ट्राई कीजिए और बनाना बहुत ही सिंपल है। सिर्फ आपको जो चीज़ें चाहिए होगा वो आपको ख़रीद के लाना है, बाकी बनाना इसका जो सर्किट डायग्राम सर्किट वगैरह वो तो बहुत ही सिंपल है। तो बस आप घर पे बनाइए और यूज़ कीजिए ऐसे ही बोर्ड, आपका एक्सटेंशन बोर्ड। तो वीडियो बस इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए शुक्रिया। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एक, आपको दोबारा क्या देखना है, इसके बाद क्या देखना है, और ये वीडियो कैसा लगा वो भी आप कमेंट करके बताइए। और अपने फ्रेंड को भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी पता चले कि एक बोर्ड को हम घर पे कैसे बना सकते हैं। और अगर चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि लेटेस्ट अपडेट जो है वो आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।